बाई अभी बारिश काफी जादा तेज हो गया है यह देखें पीछे जो है ना ओ भाई ओ भाई ओ भाई उदर उदर इसे मुबाईल लो सफर का अगाज हमने कर लिया है हुंजा से नरान की तरफ और वा कभी और वा को इंटर कॉम से आवाद आ रहे हैं वाव मेरे लेट पे इसे जाए का राका पोशी व्यूपॉइन्ट इसको बोलते राका पोशी का पहाड है और ये जगा कहलाती है राका पोशी व्यूपॉइन्ट यह भी टेबल पर समान 26 एम से नाच्टा यहां रखा है लिजखत की तरफ बहाँ से लीच यहां रखा यैश्य, से ब्पाउअ क बीच्छे हैं इस व्यूपॉइंट पर मैं रुका हूँ अच्छा यह गिलगित का वाइपास है महलब सीधा आप चले जाएंगे तो गिलगित की तरफ इंटर हो जाएंगे आप अच्छा भी मैं पहुंचने वाला हूं जग्लोड जंक्शन पर यह यह यूर्वा अब इसको चीज वागरा दिला दिये अब यह चलास तक सकून से बैड़ी आएगी तो जी चलास हम पहुंच चुके हैं तो यह मुझे उपर सा आगे से ना हैंडलिक में तोड़ा सा इशू हो रहा है इस वक्त बाबुसर टॉप पर हूँ है वह फैमली है यह बाइक बाइक है उस गाड़ी के अंदर हमाए थे को प्लान नी बन पारा के बटा कुंडी में स्टेक करें या नरान चले जाए असलाम लेकूम गुड मॉर्निंग प्राम हुंजा आज हुंजा में मेरा तीसरा देन तो अभी प्लान यह हुआ है कि कुछ वेट करते हैं एक से दो गुंटे और उसके बाद देखते हैं अगर तो मौसम बहतर होता है तो हम ट्रेवल करेंगे अगर मौसम बहतर नहीं होता तो फॉसिबल है फिर आज हमारा यहां पर स्टे हो जाए क्योंकर आगे मौसम का कुछ नहीं पता होता है हलकी सी बारिश में भी बहुत ज़्यादा स्लाइडिंग सम टाइम हो जाती है और अजर स्लाइडिंग हो गई तो फिर रहां से बैटें में रूम में तो ही स्टे कर लेंगे फिर भारिश काफी जादा तेज हो गई है यह देख से मौसम जो है ना थोड़ वह भाई यह भाई यह भाई उधर उधर इस यह इस से मुबाईल लो तो अभी इदर आजो बेटा अभी यहां से बस निकलने वाली कानी करते हैं और मौसम अलब्ला ठीक हो चुका है कि यह हमारी छोटी व्लॉगर कि इन फ्यूचर की तो बस पैक अप करते हैं बाइट पूरी दिली अभी इसके खबड़ा और साफ करने हैं बहुत ही प्याराणा चले जी निकलते हैं चलो आजो पीटा चले चलो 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 नरान चले नरान अच्छा आज़ो बाबा करते हैं उपर से बारिश का पानी आ रहा है उर्वा के उपर हमने पैक अप कर लिए फैनली और यहां से नरान के लिए सफर का अगास कर रहे हैं बाइक अल्मास्ट अड़ी हमारी इस होटल में हमने स्टे किया था करीमाबाद कैपिटल होटल एं रेस्टरेंट यह इनका नंबर है तो हमारा एक्सपीरेंस इस होटल के साथ अच्छा था क्योंकि करें तीन दिन का स्टे था मेरा यहां पर और अच्छी सर्विस थी लाइका फैमिली कोई प्राब्लम नहीं मुझे इस होटल में अब आना चाहते तो यहां स्टे कर लें चलें सफर का अगास करते हैं हम्जा स नरान की तरफ बिस्म लाह रर्रह्मान रर्रहीम सफर का अगास हमने कर लिया है हम्जा से नरान की तरफ अच्छा जो मेरे स्टे होंगे वह एक तो जीरो पॉइंट पे होगा क्योंकि मेरे कैरियर के साथ तोड़ा सा प्राब्लम होगे वेट काफी जादा होने की वज़ा से वह बहुत जादा नीचे की तरफ चला गया है तो उसको लेके मैं उपर की तरफ नहीं जा पाऊंगा बाबु सर टॉप तो पॉसिबल है कि मैं अपने किसी फ्रेंड को जो मेरे दोस्त हैं चिलास में होते हैं उन से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि आप अपना कोई विकल लेक के आजाएं ताकि यह कि मैं उसमें समान लेकर बाइक इसली लेकर उपर चल जो पॉसिबल है कि हम लोग बाबु सर चिलास जीरो पॉइंट पर हम लोग समान सारा गाड़ी में डालें और वो मेरी बाइक राइट करके उपर लें ऐसा मुम्किन है वैसे तो अभी जगलोट पहुचकि मैं उनको कॉल करूंगा बाकी यहां से निकलते हैं नीचे के चछफ्पे और प्ट्रोल भर बढ़ाते हैं और पिर आगे ट्रैवल स्टार्ट करते हैं घ्र माचुके हैं के यहां चुके हैं के अल करफे देद्स हrav veggies है अब इसी के के अर्च पी हमने ट्रैवल कर तिल राइकोट मेरा से। वहने से भी कगे अची है लेकिन इस तरह की बस राइकोट तक है। और उसके बाद पिर हमने राइकोट से चलाज जाना है। चलाज से फिर फिर वपर बावुसरटाप बावुसरटाप तूर्ड नरानगे यहां से पेटरॉल भरवाते हैं उसके बा कि भाइया फुल कर देना तो भाइया इकत्यस सो पजास का पेटरॉल डाला है लास्ट मैंने 26 संथिंग के टंकी फुल करवाई थी दुबारा से गिलगेट से आते हुए गिलगेट से मैं आया था सोस्त सोस्त से फिर मैं हुँंजा हाए हूं हुंजा मैं फिर इदर उदर गुमे थे हम और गुम फिरके अब दुबारा मैंने एकत्यस सो संथिंग का पेटरॉल डाला है 1- कि उस खारीपन समझें के रिजर्व लगने ज़ा था है कि मेरे ख़ल 2-liter का रिजर्व होता है समें 14-liter का तंगी है 12-liter फ्यूल आता है 2-liter रिजर्व होता है तो टोटल जू कि पैसिटी है वह 14-liter की ए और में और कभी ओर और पर इंटर कों से वाद आ रही है वाओ भूख तो नहीं लग रही तुम लोगों को लग रही है तो बताओ कहीं रोपनों को पिर तो कहां स्टेए करना है तो अब वहां फिर आगे पीछे 50-50 km के फासले पर कुछ भी ना हुआ फिर वैसे तो होटल मिल जाते हैं 10-15 km के फासले पर कोई ना कोई ये ना कोई हाने खासले ना अब होटल आजाएगा अ है राका पुषी वियू पॉइंट फे प्रेक करें राका पुषी वियू पॉंट फेस्ट मेरे लेट पर आएगा राका पुषी व्यूपॉइव पॉइड भी बिल्कोल विजिबल है अहादे हुए होगा अटे हुए हुआ हुआ है गो इस में अधर पीज लेके बाबा आप अ था आ जो आ हो आप है तो अधरी जाया प्रक्त परस्पाइग से रुखें प्रागपुशी विझगांट पर को मैंने हेलमेट शारा है और यह पाम्ली जा रही है और ये राका पोशी का पहाड़ इसकू बोलते है राका पोशी का पहाड़ और ये जगह कहलाती है राका पूशी व्यू पॉइंट वैसे तो आपको राका sagt गूर्शी देहोन के यहां हमारा ब्रेकफास होगा अब्रेकफास हमारा अचुग है और देसी नाच्टा करेंगे अब यह भी टेबल पे समान, यह भी टेबल पे समान यहां पे नाच्टा यहां रखागा यहां यहां शुटे अब्रेकफास होगा यहां इन्थम्रों करेंगे इन्यों यहां वादान, यहां कर देलाओ करेंगे शुटेबल पूइंट पूइंट पर हमने कर लिया ब्रेकफास और अब बाइक लेंगे और चाहेंगे गिल्गित की तरफ वहां से गिल्गित से बाबस्तर नरानी कि समान पूरे अच्छा जब आप अधर से आरे हो ना उन्जा से तो आपको यह होटल जो है ना बहुत अच्छा व्यू वाला मिल जाएगा यह बहुत ही नाइस व्यू इस होटल का वाव अभी आते हुए हमने यहां पर ब्रिकफास्स किया था अभी हम गिल्गित से हैं 35 किलो मेटर पीछे ह अच्छे हैं गिल्गित अल्मोस्ट पहुंच चुके हैं 5 किलो मेटर पर है में सिटी गिल्गित का तो मुझे आरे थी थोड़ी से नीन तो स्टे लेने के लिए यहां पर हुके हम अच्छाय पियोंगा भई मैं तो अर्वा यहां से अटाव इसको सिंगल पर लगी है पीछे करो अभी कुछ देर के लिए हमने स्टेल ही रहा है किल्गित से 5 किलो मेटर पीछे हैं इस व्यूपॉंट पर मैं रुका हूं है मैं अपने लिए चाय मंगवाई है और क्यूके सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से नेक्स्ट हमारा इस्टे होगा जगलोट पर जगलोट जो में जंक्शन पॉइंट है ना तीन पहाड़ी सिलसलों का वहां जाते हुए हमने स्टेल नहीं किया था अभी यहां से जाते हुए स्टे करेंगा है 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 चलते हैं यहां से जगलोट की तरफ पैसे पूछ लो से आपके पास है नहीं है तैरी आज़ा ठीक चल वाज़ा चले वह चले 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 मुचे जाला तर वह होटल सच लगते जिसका व्यूपॉंट हो अब वहां टॉपी बैठा था तो नीचे बिलकुल जो है ना आप शार जो एक बड़ी स नाला सा गुजर रहा था उसका जो है ना व्यूपॉंट अच्छा रहा था यहां से उस होटल का व्यूप आएगा मैं देखता हूं आई तिंक वह सामने वाले होटल से हैं वह रहा वहां से हम यहां आ गए चबही यह गिलगित का वाइपास है मलब सीधा आप चले तो गिलगित की तरफ इंटर हो जाएंगे यह इसका वाइपास है मैं यह में केकेच है यह केकेच पीछे से आ रही है और यहां से केकेच लेफ्ट हो जाएगी तो आपका गिलगित सिटी आ जाएंगा में चिलाज सिटी है भाई 122 किलोमीटर उसलामबाद है 583 चलते चलो ही अभी तो बहुत सफर है एक 122 किलोमेटर तो पता नहीं चलेगा सफर का जल्दी हो जाएगा बट जो अच्छा भी मैं पहुंचने वाला हूं जगलोड जंक्शन पर और मेरे लेफ्ट साइट पे जो रूड़ आप देख रहे हैं अब नदर आएगा थोड़ा बहुत वह वो जो गाड़ी आपके जा रही है वो नीचे उतर रहा है रास्ता आगे से थोड़ा सा आगे जाकर मैं आपको व्यू कराता हूं यह रहा है यह स्वन है सीधा जा रहा है सकर्दू मेरा प्लैन था सकर्दू जाने का बट टाइम बहुत हो गया ट्रैवलिंग बहुत जादा हो गया सकर्दू खबलू चले हो भाई सकर्दू 169 और दो तीन चार स्ट्रे में सकर्दू पहुंच सकते हैं कराची किल्गित इसलामाबाद नीचे चले फोटो शोट हो लें वहां पे खड़े हो के यह हैली पैड है वो नीचे बोर्ट के पास मारख और आईवेक्स वाव यह देखें जी वो ब्लैक कलर की गाड़ी जा रही है और वो एस फन चल रहा है बहुत ही आउट क्लास रोड है वो भी अभी हमने जाना है जगलोड आठ किलो मेटर पे जंक्शन ओफ त्री वर्ल्ड हाइस्ट मांटेंज यह है भाई कोई भी नहीं है आप पर फोटो कॉल लेगा सल्फी लेकर ट्राइ मारता है जेर यूर्वा इस पॉइंट है दुनिया के तीन बड़े जो पहाड़ है उनका जंशन है मतलब इस पॉइंट पे लोग दुखते हैं आके शाराय करा करम नहीं सारी इंदू कश् यहां में चले बड़े इदर से एक्शली बैने तस्फिर लेनी थी बट यहां कोई है नहीं कोई टूरिस्ट भी नहीं है और फैसल मोवर जा रही हो भई यहां से 34 किलो मेटर है राइकोट राइकोट ब्रिच चलो भई यहां से और वा को चीज दिलाएं दुकान ही बंद है और वा बावाव बच्ची को चीज दिलाएं ताके वो थोड़ा सा रिलेक्स हो जाए उर्वा बाव बाव इसको ले जाओ आराम सोदर अब इसको चीज बगरा दिलादी है अब यह चिलाज सक सकून से बैड़ी आईगी एक नांगा परवत व्यूपॉइंट आता है वो पदनी पीछे मैंने मिस तो नहीं कर दिया कहीं कुछ खाने पेने का मूड है अच्छा उटल बना हुए यह आई तिंक पॉइंट है यस मैं समय तो मैंने मिस कर दिया यह है नांगा परवत व्यूपॉइंट अब मुझे नांगा परवत तो दिख जाएगा मन्नुत पता भी निया नांगा परवत कौन सा तुक्का ही लगाना पड़ेगा मुझे लग रहा है डिटेल पढ़ लेते हैं लास्ट भी पता किया था मैंने ओके जी वो सामने है नांगा परवत गोप्रो से तो जूम नहीं होगा माईफून से शूट करता हूं इस वक मैं हुँ नांगा परवत व्यूपॉइट के उपर व्यूपॉइट के पास और तुक्का माँने लगाँ किसी से पुश्टा हूं बैराल मुझे लग रहा है शायद यह बहुत रहा है कि दार रहो मुर्शिद इधर आओ ना फिर आओ ना इसरा आए अधिंक सो यह है तुक्का है यहां पर व्यूपॉइंट ही है सब से उचा पाड़ तो यह है यह हो सकता भई नांगापर पर एक दफ़ा फिर देख लें माशालाई सुभानलाई अब यह है इसके डिटेल पढ़ लेना वीडियो को पॉस करके अचा बेटी ने लेख लिए तस्वीय आइस क्रीम की अगया और अभी आइस क्रीम के चक्का हो तो रुखना नहीं था भई यहां पर आइस क्रीम के वह इसे रुखना पड़ा है जाओ जाओ तुम ले लो जाके अंतर तुमने कुछ खाना पिना तो वह भी ले लेना जाने दूबाइक है जाने दूबाइक है जी वह सामने है राइकोट का ब्रिज और जो असल केकेज का मज़ा है वह यहां पर हो जाएगा खत्म वह सामने उसका फैरी मेडोस का ट्रैक जा रहा है वसे यह आगे चिलाज जीरो पॉइंट तक केकेज है और आगे हसन अब्दाल तक जा रही है दूआ इसलिए के वह तत्ता बाने सारा कच्छा बैचाना गाड़ पॉड़का पॉरब भॉजर नया डया तक को जिए चिलास हम पहुच चुके हैं और पांच बेस से पहले पहुचना था खेर पांच से पहले हैं इस वक्त मैं हूँ फखरे पंजाब होटल पे और यहां पे अबू बकर भाई के कदन आएंगे वह मेरी यह बाइक लेकर जाएंगे उपर टाप पे क्योंकि इसके उपर वेट काफी जादा है तो यह मुझे उपर सा आगे से ना हैंडलिंग में थोड़ा सा इश्यों हो रहा ह तो मैं जाओंगा बाइक पे अचा यह बाई अच्छा यह बाई सलाम अलेकुम इस ऐसे यह लेकर जाना है गोड़ा आपने समानमान उतार लोगा ना इसके से वह गाड़ी में रख लेंगे तो बिस गाड़ी आ रही है यह मैं बाबुसर टॉप से मेरे रखल 15 किलो मीटर प तो यहां गाड़ी है कि उसमें बैठेंगे और टॉप पर जाएंगे वह समान दुबारा लोट करेंगे फिर तो उत्राइए सारी तो आगे निकलेंगे इंशाल्ला नरान की तरफ सब्सक्राइब गाड़ी आ गई और समान डालते हैं बैठते हैं और उपर पहुंचते हैं बस अभी टॉप पे पहुंचते हैं और गाड़ी का एक्स्पिरियंस करते हैं कि टॉप पे गाड़ी कैसे जाती है इतनी दफ़ा करें पाइप पी गएए हम लोग पहुंच गये हैं बाबुसर टॉप पे वाइब तोप पे हमारी तोप पहुंच जाती है इस वक्राइब वाइक पाइब गई होंच वह एंव फैमली है यह वाइक है उस गाड़ी के अंदर हम आए थे 20 किलो मेटर पीछे से तो अभी बस यहां से जा रहे हैं नरान में स्ट्रेय है हो सकता है कल भी में नरान रुक जाओं और थोड़ा स्ट्रेय करें नरान के अंदर तो अभी निकलते हैं अबुबकर भाई ने बड़ा कॉपरेट अबुबकर बहुत शुक्रिया आपका यार कोई बन नियत बहुत बनता है हमारे इतने दूर से आप लोग हमारे पास आते हैं जजाए बहुत अच्छे दोस्त हैं तो इन्होंने सारा मेरा जो है ना उपर आने का निजाम एक कॉल पर कर दिया था अभी इंशाललह इंसे नेक्स सीजन मे अपर तो बहुत नहीं है तो निकलते हैं नरान की तरफ लोड करते हैं बाई सफर का आखास करते हैं क्योंकि अंधेरा उने से पहले थोड़ा करीब जाना आए आगे लूलू सर लेक से अगे नीचे सशनाटा मस्क्रा तो कोई भी नहीं लेकिन अंधेरा है तो फिर थोड़ स्पीड का और फिर प्रॉब्लम आ जाती है चलें बई बैठ जाओ बैठ जाओ लोड़ जाओ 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 सब्सक्राइब करें करें। अफारा सतरा किलो मिटर हैं यहां से नरान कि प्लान नीं बन पारा के बटा कुंडिंध में स्टेक करें या नरान चले जाए। मेरे ख्राइल से तो नरान वाला प्षिण बिले लिये जादा वेतर है। नरान चले, चले वह गाड़ी मी नरान जा लिए, उसके पीछे बीचे नरान चलते हैं मैं एक्छली सीजन आउट हो चुक है मेंस के सीजन खतम हो गया टूरिजम का तो इन एरियाज में वसे हुंजा और इसकर्दू वाली साइट तो चलती है दास वाली साइट से लोग आटम वगरा देखने जाते हैं यह वाली साइट क्लोज हो जाती है दू तो रेंड वा सारी स्नौ फाल नरान पहुंचते है होप के नरान में रश नी होगा आज नरान एक किलोमीटर रह गया है अब आपको दिखाते हैं नरान में रश है या नहीं वसी हाइट स्टार्टर को यह पिरिज आ जाएगा आगे यास प्रिश्ट रट गया है मुझे यार अले जी वेलकम टू नरान अब भाई साब सन्नाटर बढ़ा हुए है मैं समझ रहा था उससे जादा रश होगी यहां पे और बेटा आजाओ आराम आराम से उपर इभी बस समान वगजरे लेके जा रहा है बेटी जो है वो आराम आराम से मिचारी इसमें कई डौर देख लिए तो वो अजाना तो सलाम अलेकूम इस वक्त हो रहे रात के पौने बारा और हम पहुंच गए थे अल्मॉस्ट साड़ी आठ साव आट बेजे नरान फ्रॉम हुंजा तो अभी मेरी आंख खुली वो भी मैंने बाइक पार्क करनी थी नीचे इस वज़े से हिम्मत करके मैं उटके नीचे आए तो मैंने सुचा चलो यहां से कुछ पर्चेस करने कुछ खा पी लें क्योंकि डिनर नहीं किया ठकावट इतनी हो गई थी के नींद बहुत जादा आ रही थी तो अभी जिस्ट में बाहरा हैं वाइक खड़ी की है और अब यहां से कुछ खाने का समान लेता हूं और खाना लेक कि पार्सल ले आया हूं मैं क्योंकि हिम्मद ने थी बाहर निकलने की जबते होटल यह से जाते हुए भी हुआ था और वापसी में भी यहां पर ही स्टेय हुआ मैं डरकी ही आ गया था मैंने का लोड़ने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी और उनको बोलके ही आता कि वापसी में भी मैं आऊंगा तो जी डिनर लगने लगा है और उसके बाद दिनर करके फेर सुझेंगे बिटी टुन पड़ी होई माशाला अब आपसे मुलगाद होगी कल के विलॉग में पिंडी से कासवरी नरान से पिंडी